नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कास्टिंग सोडे की स्प्रे के बारे में, जो मैं आज अपने ऑर्चर्ड में करने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, caustic सोडा जिसको हम सोडियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, ये एक उच्च कोटि का क्षार होता है। दोस्तों फ्रेंड्स, कोई उसको कास्टिंग सोडा भी बोलते हैं, कई लोग बोलते हैं, जबकि इसका करेक्ट नेम जो है वो caustic सोडा है। इसको दाहक सोडा भी कहते हैं। ये इसका जो रासायनिक सूत्र है दोस्तों, जब आप इसमें इसको पानी में मिलाते हैं तो वो बनता है NaOH। अच्छा दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि स्प्रे कास्टिंग सोडे की स्प्रे करने के लिए करते बारी आपको जो है सबसे पहले मेन जो बात है वो आपकी अपनी सेफ्टी के बारे में है, क्योंकि इसका इससे जो है ये दाहक सोडा जो इसको बोलते हैं ये जला देता है दोस्तों। इसके लिए आपको क्या करना है कि हाथों के लिए आपके पास ग्लव्स होने चाहिए और मुंह में लगाने के लिए आपके पास तेल आप जो है मुंह में लगा सकते हैं, और आइज़ को ढकने के लिए आपके पास स्पेक्स होने चाहिए, और मुंह को और आपके पास जो है मास्क भी होना चाहिए, ताकि आपका शरीर जो है पूरी तरह से ढका हुआ हो, कहीं से भी आपको जो है स्प्रे स्पर्श ना कर पाए आपकी स्किन को, जिससे कि आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि caustic सोडे की स्प्रे जो है हम अपने ऑर्चर्ड में क्यों करते हैं। दोस्तों, caustic सोडे की स्प्रे जो हम अपने ऑर्चर्ड में करते हैं वो इसलिए करते हैं कि अगर आपके ऑर्चर्ड में किसी भी प्रकार का फंगस है, हुलिया फीड है, स्केव है और माइट के अंडे है, या लास्ट ईयर आपका जो पतझड़ है वो जल्दी हो गया मार्शलिना ऑब्लोज की वजह से, जो भी आपके जो भी डिजीज़ जो भी फंगस आपके प्लांट में है वो दोस्तों इसको जला देगा, इसको ख़त्म कर देगा। जैसा कि आप बोल सकते हैं कि सौ दुखों की एक दवा। लेकिन दोस्तों इसको आ, करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है caustic सोडा, ये दो किलो की पैकिंग है। तो इसको मैं डालूंगा एक बाल्टी में इस प्रकार से।
दोस्तों, ये घुलनशील होता है और इसको हम इस तरह से मिला देंगे। ध्यान रखिए, आप लोहे की चीज़ यूज़ ना करें किसी भी स्प्रे में। जब तक ये घुलता है मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, अगर इसको करने के लिए जो है टेम्परेचर कैसा चाहिए दोस्तों, मिनिमम मिनिमम टेम्परेचर में आप इसकी स्प्रे कर सकते हैं। और इसके एक हफ्ते के बाद बारिश, एक हफ्ते के अंदर सॉरी, बारिश का होना बहुत ज़रूरी है। अगर बाई चांस आज की डेट में तो आपके पास फैसिलिटीज़ है, आप वेदर को देख करके इसकी स्प्रे कीजिए। बाई चांस अगर बारिश नहीं होती है एक हफ्ते के अंदर, तो आप जो है अपने ऑर्चर्ड में आ, पानी की स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों, जहाँ धूप कम लगती हो ऐसे एरियाज़ में आप इसकी जो है दो किलो की स्प्रे कर सकते हैं। अदरवाइज़ सनी एरियाज़ में, जहाँ सनी एरियाज़ में आपके ऑर्चर्ड है जिनके, तो वहाँ पे आप इसको डेढ़ किलो की रेशो से डाल सकते हैं। और जहाँ पे धूप नहीं लगती है, जिसको हम बोलते हैं शिला एरिया है जहाँ पे, तो वहाँ पे आप जो है इसको थर्ड ईयर जो है रिपीट कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे प्लांट में जो है पतझड़ जल्दी हो रहा है और डिजीज़ ज़्यादा आ गया है, तो आप इसको कर सकते हैं। और सनी एरियाज़ में आप इसको तीन साल साल बाद ही करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये अगर एक हफ्ते के अंदर बारिश नहीं होती है दोस्तों, तो ये क्या करता है कि ये पौधे की स्किन को जो है जला देता है, इसको खुरदरा कर देता है। दोस्तों, जब ये मिल जाए पूरी तरह से, तो आप इसको जब ड्रम में डालेंगे, चलो अभी मिलने देते हैं इसको। जब आप इसको ड्रम में डालेंगे, 200 लीटर ड्रम में, तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है दोस्तों, आप चाहे किसी भी आ, कोई भी स्प्रे कर रहे हैं, किसी भी चीज़ की स्प्रे कर रहे हैं, तो आपको दवाइयों को ड्रम में जितना ज़्यादा हो सके उतना मिलाना है दोस्तों। कई लोग फटाफट डाल के ड्रम में दो तीन बारी हिला ढुला के और स्प्रे कर देते हैं, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है दोस्तों। दवाइयाँ अच्छी तरह से मिलनी चाहिए, तभी जाके आपकी जो स्प्रे है उसका आपको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो इसी के साथ दोस्तों मैं आपसे विदा चाहता हूँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बारी आए हैं, video देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर ज़रूर करना और बेल आइकन को जो है ऑल पर सेलेक्ट करना। जय हिंद, जय भारत।